भारत में ओमिक्रॉन का एक नया वेरिएंट मिला है जिसका नाम है बी ए टू। जी हां, इंदौर में चार बच्चों समेत सोलह मरीजों के अंदर इसकी पुष्टि पाई गई है। तो देश भर में पाँच सौ तीस सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। तो आपको बता दें कि कोरोना से जुड़ी हुई ये एक खास खबर है जिससे हम सबको अवगत होना बहुत जरूरी है। तो आपको बता दें कि भारत में ओमिक्रॉन का एक नया वेरिएंट भी सामने आया है, बी ए टू। पीयूष पारे हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं इंदौर से फोन लाइन पर, उनसे हम ज्यादा जानकारी लेंगे। क्या कुछ आप तक जानकारी पहुंची है? पाँच सौ तीस सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं और इंदौर में चार बच्चों समेत सोलह मरीजों में पुष्टि हुई है, क्या बताएंगे आप?
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से कोरोना का जो नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन, उसने फिलहाल दहशत मचाई हुई है। लगातार पॉजिटिव केसेस न सिर्फ इंदौर में, मध्य प्रदेश में, बल्कि भारत के अलग अलग हिस्सों में यहाँ पर सामने आ रहे हैं। और इस बीच में अब ओमिक्रॉन का ही नया वेरिएंट है जिसे बी ए टू नाम दिया गया है और इसने मध्य प्रदेश में ही दस्तक दी है। और इसके साथ ही इंदौर की बात करें तो चार बच्चों सहित सोलह मरीजों में इस नए वेरिएंट की पुष्टि हुई है। और ऐसे में ये जो सैंपल्स हैं ये जांच के लिए दिल्ली भेजे गए हैं और वहां से रिपोर्ट आने के बाद में अब पता चलेगा कि आखिर ये वेरिएंट है किस तरीके का और किस जिस तरीके से ओमिक्रॉन यहाँ पर संक्रामक है, लगातार जो है वो केसेस बढ़ रहे हैं, उसके बाद में नए वेरिएंट का असर कैसा होता है, आखिर किस तरीके से ये जो है कम्युनिटी में स्प्रेड होता है और इसके अलावा इसकी रोकथाम को लेकर किस तरीके से यहाँ पर कदम आगे बढ़ाए जाएंगे। अगर बात करें तो ब्रिटेन, स्वीडन और सिंगापुर में जो है वो सौ से ज्यादा सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। इन देशों में लगातार ये नया वेरिएंट है, इसको लेकर दहशत का माहौल है और इंदौर में प्रशासन पूरी से अलर्ट हो गया है। स्वास्थ्य विभाग ने इसे लेकर सतर्कता भी यहाँ पर बरतनी शुरू कर दी और इसके अलावा खास निर्देश भी जारी कर दिए। अब रिपोर्ट आने के बाद में आगे प्रशासन और जो स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी हैं वो इस पूरे मामले में कदम आगे बढ़ाएंगे। जी शाहिद।
जी पीयूष, आपका धन्यवाद तमाम जानकारी देने के लिए। तो दुनिया भर में कोरोना एक तरफ कहर ढा रहा है और उसका ओमिक्रॉन वर्जन के बीच अब वायरस के एक और वेरिएंट ने दस्तक दे दी है और इस वेरिएंट का नाम है बी ए टू।